मदद कर रहा है, पुलिस के एक्शन की पल पल की खबर दे रहा है। वैसे प्रयागराज में कुछ पुलिसकर्मियों पर मदद के आरोप लग गए हैं। ऐसे पुलिसकर्मियों पर एक्शन भी हुआ है। आठों पुलिस वालों का जिले से बाहर ट्रांसफर कर दिया गया। यह कोई पहला मामला नहीं है जिसमें इस तरह के आरोप लगे हुए। इससे पहले जेल में भी माफिया के गुर्गों की मदद की गई और उन पर भी गाज गिरी थी।
योगी सरकार का बड़ा एक्शन, अतीक के मददगार पुलिस वालों पर प्रहार, तीन थानों के आठ पुलिस वालों पर गिरी गाज, प्रयागराज से बाहर कर दिया ट्रांसफर। उमेश पाल हत्याकांड में पुलिस अतीक के शूटरों की शिद्दत से तलाश में जुटी है। यूपी से लेकर नेपाल तक छापेमारी हो रही है, लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद अतीक के शूटर हाथ नहीं लग रहे हैं। सवाल है कि क्या इन शूटरों की कोई मदद कर रहा है? पुलिस के एक्शन की पल पल की जानकारी अतीक के गुर्गों को आखिर कौन दे रहा है? क्या खाकी की आड़ में चंद पुलिस वाले अतीक की मदद कर रहे थे? प्रयागराज में चौबीस फरवरी को हुए उमेश पाल की हत्या का एक महीना पूरा होने जा रहा है, लेकिन हत्याकांड के मुख्य आरोपी अभी भी पुलिस के शिकंजे से बाहर हैं। उमेश पाल के हत्यारे आखिर कहां गए? दरअसल उमेश पाल की हत्या के बाद हत्यारों को शहर से बाहर निकालने में पुलिस के कुछ कर्मचारियों पर शक की सुई गई है। पुलिस की ओर से इस संबंध में खुफिया जांच चल रही है। इसी बीच डी जी पी मुख्यालय को एक गोपनीय रिपोर्ट भेजी गई। इसमें Atiq Ahmad से संबंध रखने वाले और उमेश पाल के हत्यारों को मदद पहुंचाने की आशंका पुलिस कर्मियों पर जताई गई। खुफिया रिपोर्ट के आधार पर डी जी पी कार्यालय की ओर से संदिग्ध आठ पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की गई।